नमस्कार, आप देख रहे हैं Newz World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका हमारे खास प्रोग्राम Good Morning India में। इंडियन प्रीमियर लीग के चौदहवें सीजन का आगाज बेहद ही रोमांचक मैच के साथ हुआ। आखिरी गेंद पर पहुंचे मुकाबले में मौजूदा चैंपियन मुंबई इंडियंस को आरसीबी के हाथों दो विकेट से हार का सामना करना पड़ा। यह लगातार नौवां सीजन है जब मुंबई इंडियंस की टीम का आगाज हार के साथ हुआ है। आरसीबी हालांकि पहली बार ओपनिंग मैच में जीत हासिल करने में कामयाब हो गई है। आरसीबी ने इससे पहले 2008, 2017 और 2019 में भी सीजन ओपन खेला था, लेकिन उसे पहली बार जीत मिली है। 160 के लक्ष्य का पीछा करते हुए कोहली ने वॉशिंगटन सुंदर के साथ पारी की शुरुआत की। दोनों ने पहले विकेट के लिए 36 रन जोड़े। छियालीस रन पर बेंगलोर ने रजत पाटीदार का भी विकेट गंवा दिया, लेकिन इसके बाद कप्तान और मैक्सवेल स्कोर के 100 के करीब ले गए। उससे पहले ही हालांकि कोहली अंठानवे रनों के कुल योग पर आउट हो गए। कोहली ने उनतीस गेंदों पर चार चौके भी लगाए। अंतिम तीन ओवर में बेंगलोर को अड़तीस रनों की जरूरत थी। विकेट पर डिविलियर्स थे, वो टीम को जीत के बिल्कुल करीब ले गए। जब तीन गेंदों की जरूरत थी तब वो रन आउट हो गए। डिविलियर्स ने 27 गेंदों पर चार चौके दो छक्के लगाए। अब बेंगलोर को दो गेंदों पर दो रन की जरूरत थी, जो हर्षल पटेल ने पूरे कर लिए। मुंबई की ओर से मार्को जेनसन और जसप्रीत बुमराह ने दो-दो विकेट लिए। इससे पहले हर्षल पटेल के बेहतरीन गेंदबाजी के दम पर रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने मुंबई इंडियंस को एक सौ उनसठ रनों पर ही रोक दिया। हर्षल ने अपने पहले ओवर में पंद्रह रन दिए, लेकिन बाद के तीन ओवर में सिर्फ बारह रन देकर पांच विकेट हासिल किए। हर्षल ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में पहली बार पांच विकेट हासिल किए हैं। पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के चौथे चरण की चवालीस सीटों पर तीन सौ तिहत्तर उम्मीदवार किस्मत आजमा रहे हैं, जिनकी किस्मत का फैसला जनता आज कर रही है। चौथे चरण में होने वाले हाई प्रोफाइल मुकाबलों में बीजेपी के दो मौजूदा सांसद विधायक बनने के लिए चुनाव लड़ रहे हैं, तो ममता बनर्जी के दो मंत्री की साख दांव पर है। केंद्रीय मंत्री बाबुल सुप्रियो से लेकर पश्चिम बंगाल के मंत्री पार्थ चटर्जी और अनुरूप विश्वास सहित बीजेपी और टीएमसी के दिग्गज नेताओं की सियासी किस्मत का फैसला आज हो रहा है। बंगाल के चौथे चरण में पांच जिलों की चौवालीस सीटों पर आज वोट डाले जा रहे हैं। इनमें हावड़ा जिले की नौ, दक्षिण चौबीस परगना जिले की ग्यारह सीट, हुगली जिले की दस सीट, अलीपुर द्वार की पांच सीट और कूच बिहार की सभी नौ सीटों पर वोटिंग की जा रही है। इस चरण में जातीय गणित भी बेहद अहम रोल अदा करने वाला है, जहां अनुसूचित जाति और जनजाति के वोट करीब अट्ठाईस फीसदी हैं, मुस्लिम वोट बीस फीसदी और बीस फीसदी ही राजवंशी समुदाय का वोट है। विश्वास चौथे चरण में होने वाले हाई प्रोफाइल मुकाबलों में कोलकाता में बंगाली फिल्म उद्योग का दिल कहे जाने वाले टॉलीगंज सिटी से बीजेपी के टिकट पर केंद्रीय मंत्री बाबुल सुप्रियो किस्मत आजमा रहे हैं। वहीं टीएमसी से तीन बार के विधायक और खेल राज्य मंत्री अरूप विश्वास एक बार फिर से मैदान में है, जबकि सीपीएम से एक्टर देवदत्त घोष को उतारा गया है। ये सीट टीएमसी की परंपरागत मानी जाती है, लेकिन टॉलीगंज को बंगाल सिनेमा के लिए जाना जाता है। सुप्रियो एक बड़े सिंगर है और उन्होंने बंगाल की फिल्मों में भी कई हिट गाने गाए हैं। ऐसे में विश्वास के साथ उनका मुकाबला जबरदस्त हो गया है। महाराष्ट्र के नागपुर शहर में बीते दिन वेलट्रीट कोविड अस्पताल में आग लगने से चार लोगों की जान चली गई। वहीं अन्य कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने घटना पर दुख जताते हुए मृतकों के परिवार के प्रति संवेदना जताई है। उन्होंने ट्वीट कर कहा कि वेलट्रीट कोविड अस्पताल में आग लगने के कारण चार लोगों की मौत से मैं बहुत दुखी हूँ। मैं मृतकों के परिवार के प्रति संवेदना जताता हूँ, साथ ही घटना में घायल हुए अन्य लोगों की जल्द स्वस्थ होने की कामना करता हूँ। वहीं देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी घटना पर दुख जताया है। उन्होंने ट्वीट कर कहा, अस्पताल में आग लगने और चार लोगों की मौत से बेहद दुखी हूँ। मेरी दुआ और संवेदना मृतकों के परिवार वालों के साथ है। साथ ही घटना में घायलों की जल्द स्वस्थ होने की कामना करता हूं। वहीं देश के गृह मंत्री अमित शाह ने भी मामले पर दुख जताया। उन्होंने ट्वीट कर लिखा, नागपुर के अस्पताल में आग लगने के समाचार से अत्यंत दुखी हूं। मैं दुख की इस घड़ी में मृतकों के परिजनों के प्रति अपनी गहरी संवेदनाएं व्यक्त करता हूं। साथ ही ईश्वर से घायल के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करता हूं। आपको बता दें कि बीती रात आठ बजे अस्पताल में आग लग गई थी, जिसमें चार लोगों की जान चली गई। दमकल विभाग के मुताबिक आग लगने की घटना में अन्य कई लोग घायल हुए हैं। आग अस्पताल के ऊपरी मंजिल में लगी, जो आईसीयू तक पहुंच गई, जिसके बाद वहां दाखिल मरीजों को आनन फानन नीचे लाया गया। इस घटना के बाद फायर ब्रिगेड की छह गाड़ियों को भेजा गया, जिसने अस्पताल में लगी आग पर काबू पाया। आग की इस घटना में अस्पताल को भी भारी नुकसान पहुंचा है। नागपुर पुलिस ने बताया कि अस्पताल में करीब सत्ताईस मरीज थे, जिन्हें दूसरे अस्पताल में शिफ्ट कराया गया है। Good Morning India की खबरों में फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए Newz World India के साथ।